Academy और Tution Class के लिए हमने आज बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं, free academy class student fees and data management software lifetime. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा टाइटल हो गया आज, क्योंकि छोटे मोटे Tution Classes होते हैं, छोटी मोटी Academy हो गई, Institute हो गया, भाई पचास सौ स्टूडेंट आते हैं, उनको फीस की रिसिप्ट देनी पड़ती है, उनका Data manage करना पड़ता है। भाई दो तीन कंप्यूटर सिखा रहे हैं, इंग्लिश भी सिखा रहे हैं, दो तीन कोर्स करवा रहे हैं, डीटीपी का कोर्स करवा रहे हैं, तो वो सब सिखाने के लिए चार्जेस लेते हैं, उनका Data manage करना पड़ता है। तो आप ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो, आपको कोई कुछ नहीं पूछेगा। हम आपसे आपका फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी भी नहीं मांगते हैं, आपके पास से कोई डेटा नहीं लेंगे। ये कम्प्लीटली फ्री है, free to download, works for any tuition class, academy और institute to manage students admission data and their fees collection, fees receipt printing and pending fees report भी यही सॉफ्टवेयर में से आपको मिल जाएगा। इवन आप Student ID का कार्ड भी इसके, इसी के अंदर से प्रिंट कर सकते हो। आइए चलते हैं, ये सॉफ्टवेयर कैसे मिलेगा वो देख लो। ये हमारी Billing Software Guru की वेबसाइट है, वहां पर आप स्कूल में चले जाओगे तो ये रहा free academy management software. ये free academy class student fees data management software lifetime ये खुल जाएगा पेज। यहाँ पर ये डाउनलोड फ्री वाला बटन दबा दीजिए। ये हमने गूगल ड्राइव पे डाला हुआ है, तो आपको फिर से यहाँ पर ये डाउनलोड बटन जो राइट साइड में टॉप में दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको गूगल ड्राइव परमिशन मांगेगा, आप परमिट करके इसको डाउनलोड करना है। आपके सामने ये मैं लाइव डाउनलोड करूंगा, पूरा इंस्टॉल करूंगा और सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर कैसे ऑपरेट होता है वो भी पूरी डिटेल मैं आज आपको देने वाला हूं दोस्तों। ये देखिए, ये गूगल ड्राइव पे टाइम कंज्यूम कर रहा है ये पेज लोड होने में, लेकिन ये अभी हो जाएगा, फटाफट हो जाता है। ये बहुत ही छोटी फाइल है, ये देखिए सिर्फ थर्टी थ्री एम बी की फाइल है दोस्तों। डाउनलोड एनीवे का बटन दबाऊंगा तो तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगा। Academy fees management software underscore setup dot E X E, ये सॉफ्टवेयर का सेटअप के फाइल का नाम है। यहाँ पर डाउनलोड एनीवे का ये बटन आपको प्रेस करना है, इससे ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता है दोस्तों। ये देखिए, ये यहाँ पर ये डिस्प्ले हो गया academy fees management software underscore support file. इसको आप सेव कर लीजिए, ये फटाक से सेव हो जाए क्योंकि सिर्फ थर्टी थ्री एम बी की फाइल है। ये देखिए, ये फाइल आ गई। अब ये फाइल को डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर दो आप। मोर इन्फो रन एनीवे, ये सीधा स्टार्ट हो गया इंस्टॉलेशन। नेक्स्ट दबा दो। यहाँ पर ये आपको जो भी ड्राइव में इंस्टॉल करना है इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ ऐसा आ जाएगा D drive academy fees management software करके ये फोल्डर बना देगा अपने आप। कोई ड्राइव चेंज करनी है तो करो, वरना बाय डिफ़ॉल्ट इसको डी ड्राइव में ही रहने दो, वो हम रेकमेंड करते हैं। नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट कर दिया, इंस्टॉल दबा दिया। ये देखिए ये इंस्टॉल हो गया और ये आइकन आ गया दोस्तों। तो ये है हमारा software academy fees management software. हम इसको लॉन्च नहीं करेंगे, ये खास ध्यान में रखना है। लोग सीधा स्टार्ट कर देते हैं और फिर फ़ोन करते हैं कि ये चल नहीं रहा है। आप पूरा वीडियो पूरा ध्यान से देखो। कोई भी विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है, सपोर्ट सेटअप चलाना जरूरी होता है। सपोर्ट के लिए डीएलएल फाइल इंस्टॉल करनी पड़ती है। ये टिक मार्क निकाल के मैंने फिनिश कर दिया। अब मैं ये इसके ऊपर मैं राइट क्लिक करने वाला हूँ और इसका सपोर्ट सेटअप होगा। ओपन फाइल लोकेशन में चला गया। यहाँ पर आप देखोगे ये सेटअप करके ये फोल्डर है। यहाँ पर हमने ये Ketan underscore support setup file है, ये इसको इंस्टॉल करना जरूरी है। इसको यस दबा दिया, नेक्स्ट कर दिया, इंस्टॉल कर दिया। फटाफट इंस्टॉल हो जाता है, पर ये इंस्टॉल नहीं करोगे, डीएलएल फाइल इंस्टॉल नहीं होगी, सॉफ्टवेयर स्टार्ट नहीं होगा। ये भी देखो, ये भी लोग पूरा वीडियो देखते नहीं है और कॉल कर देते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज डाल देते हैं। भाई ये यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये क्या, ये मैं, ये एरर नहीं है, ये ये डीएलएल फाइल जो है सिस्टम 32 की, वो अभी विंडोज चल रहा है तो ऑलरेडी विंडोज यूज कर रहा है R E G S V R thirty two. तो हमें यहाँ पर इग्नोर करना है। इग्नोर करेंगे तभी ये सेटअप फिनिश होगा और ये सेटअप फिनिश होगा तो ही सॉफ्टवेयर चालू होगा। यहाँ सेटअप फोल्डर के अंदर विन आर की भी सेटअप फाइल है और pdf में कन्वर्ट करने के लिए भी हमने सेटअप फाइल दिया हुआ है। तो ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया, इतनी ही फाइलें हैं, छोटा सा सॉफ्टवेयर है। डबल क्लिक कर दिया, सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर ये कंपनी में कुछ नहीं है। यहाँ पर हमें क्रिएट न्यू कंपनी का बटन दबाना है और यहाँ पर अब हम हमारे क्लासेस की डिटेल डाल देंगे, जैसे मनन क्लासेस, एड्रेस डाल दिया, मोबाइल नंबर डाल दिया, ईमेल आईडी डाल दिया, VAT number, PAN number, registration number की ज़रूरत नहीं है, नहीं डालोगे तो भी चलेगा। फाइनेंशियल ईयर ध्यान रखना है, ये बाय डिफ़ॉल्ट 2014 आएगा, आपको यहाँ पर करना है जो भी फाइनेंशियल ईयर आप जब भी इंस्टॉल कर रहे हो उसका जो भी फाइनेंशियल ईयर है वो आप कर सकते हो। एक चार दो हज़ार तेईस से इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस ये कर दिया। इसको आप आपके हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हो, आपके हिसाब से डेट रेंज रख सकते हो। ये भी चेंज मत करो यूजर पासवर्ड, फिर आप भूल भूल जाते हैं खुद ही। यहाँ वन है by default user name, password भी वन ही है। क्रिएट कंपनी दबा दो बस। ये देखिए ऐसा मैसेज आ जाएगा, कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली, ओके का बटन दबाओगे ये सीधा सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा। यूजर नेम वन है, यहाँ पर नेक्स्ट का बटन दबाना है, पासवर्ड में एक ही लिखना है। ये लॉगिन कर दिया, सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया दोस्तों। देखिए कितना बढ़िया काम हो रहा है। एंट्रीज में चला गया, इंक्वायरीज में चला गया। सबसे पहले स्टूडेंट आएगा, इंक्वायरी करेगा, पर किस चीज़ की इंक्वायरी करेगा तो कोर्स बनाना पड़ेगा। तो इसको क्लोज करते हैं, मास्टर में चले जाते हैं। ये रहा कोर्स मास्टर। तो कोर्स मास्टर के अंदर हम बना लेते हैं, समझो एक डीटीपी का कोर्स है, भाई डीटीपी के लिए हम फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेंगे। दूसरा एक इंग्लिश स्पीकिंग है, भाई इंग्लिश स्पीकिंग का हम थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ ले लेंगे। तो इस तरीके से आप अलग अलग कोर्सेज कर सकते हैं। टेली, भाई टेली का हम ले लेते हैं पचपन सौ रुपया, फोटोशॉप डेढ़ हजार रुपया। तो इस तरीके से आप अलग अलग कोर्सेज बना सकते हैं। क्लोज कर दिया। कोई कोर्स नहीं चाहिए तो आप यहीं पर से उसको डिलीट भी कर सकते हो। अब स्टूडेंट आया तो उसकी इंक्वायरी डाल देते हैं। सबसे पहले एंट्रीज के मेनू में इंक्वायरीज न्यू, भाई आज की डेट कौन सी है, twenty eight zero five two zero two three date डाल दी। कोर्स, भाई कौन से कोर्स के लिए स्टूडेंट इंक्वायरी कर रहा है, भाई टेली के कोर्स के लिए स्टूडेंट इंक्वायरी कर रहा है। रमेश मेहता, फादर का नाम डाल दिया यहाँ पर, ऑक्यूपेशन डाल दिया। तो ये देखिए पूरी डिटेल आ गई, occupation, qualification, date of birth भी डाल सकते हैं यहाँ पर। ये टाइमिंग इंपॉर्टेंट है, कौन सी बैच में स्टूडेंट एडमिशन ले रहा है। कोर्स कमिटेड फी को डिस्काउंट देना है तो हम यहाँ पर डिस्काउंट भी माइनस कर सकते हैं दोस्तों इस तरीके से। ये कुछ रिमार्क्स में लिखना है तो लिख सकते हैं। फिर एंटर कर दिया, ये सेव का नीचे बटन आ गया, देखिए ये सेव का बटन दबा दिया, new inquiry has been saved.
तो इस तरीके से आप मल्टीपल इंक्वायरी कर सकते हैं दोस्तों। अब हम आगे चले जाते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ एंट्रीज में देखेंगे ये इंक्वायरीज की पूरी लिस्ट आ गई दोस्तों। यहाँ पर show pending inquiries, show successful inquiries भी है। अब इसको क्लोज करता हूँ, एंट्रीज में चला गया, स्टूडेंट एडमिशन में चला गया, न्यू दबाया। यहाँ मैं डायरेक्ट स्टूडेंट की एंट्री भी कर सकता हूँ, डेट भी डाल सकता हूँ, भाई आज के दिन स्टूडेंट आया है और उसका एनरोलमेंट चल रहा है, तो एडमिशन नंबर अपने आप आ जाता है। यहाँ पर ये देखिए गेट डेटा फ्रॉम इंक्वायरी पर मैं क्लिक करूंगा तो जितनी इंक्वायरी होगी वो आ गया। मैंने राकेश अध्वर्यु का नाम सिलेक्ट किया, कंटिन्यू दबा दिया तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पर आ गया। ये देखिए, ये मैं सेव कर रहा हूँ, ये डिटेल सेव हो गई, सिंपल। मैं फिर से न्यू दबाऊंगा, आज की डेट डालूंगा, गेट डेटा फ्रॉम इंक्वायरी करूंगा। यहाँ पर ये मैं टिक मार्क निकाल के फिर से डालूंगा, ये देखिए पूरी डिटेल आ गई। रमेश मेहता कंटिन्यू, भाई रमेश मेहता ने टैली के लिए एनरोल किया था, डिस्काउंट वगैरह जो भी दिया था आ गया। यहाँ click here to add picture, आप यहाँ पर रमेश मेहता का पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए पिक्चर आ गया, सेव कर दिया। ये हमारा लोगो है, क्लोज कर दिया। तो यहाँ पर स्टूडेंट के एडमिशन में भी ये डिटेल आ गई। अब आप इसका आईडी कार्ड प्रिंट करना है, यहाँ टिक मार्क करके ये आईडी कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे, ये रिफ्रेश का बटन दबाएंगे, ये देखिए दोस्तों पूरा उसका आईडी कार्ड भी बन गया जो आप प्रिंट निकाल सकते हो। और ये आईडी कार्ड को आप फोल्डर में डाल के स्टूडेंट को दे सकते हो। आईडी कार्ड का फोल्डर भी, उसकी लिंक भी हमने दी हुई है जो आप अमेज़ॉन पर से परचेज कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पर ये आप देखोगे तो हमने ये student ID card printing software के अंदर वो लिंक दी हुई है, अलग अलग टाइप के आईडी कार्ड्स भी हमने दिखाए हुए हैं यहाँ पर, ये देखिए। और ये आईडी कार्ड होल्डर आ गया, परचेज ऑन अमेज़ॉन। ये इस टाइप का होल्डर आप अलग अलग टाइप की डिज़ाइन से जो आप यहाँ पर से परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करने से ये सीधा आपको अमेज़ॉन पे ले जाएगा। ये आईडी कार्ड होल्डर भी आप इस तरीके से परचेज कर सकते हैं दोस्तों। तो ये भी हो गया दोस्तों। तो ये हो गया, ये आइडेंटिटी कार्ड हो गया स्टूडेंट का। अब ये एनरोल हो गया। आपको यहाँ पर ये कोर्स नेम के हिसाब से भाई मुझे सिर्फ टैली के स्टूडेंट देखने हैं तो सिर्फ टैली के स्टूडेंट ही आपको दिखाएंगे। इस तरीके से भी आपको पूरा डेटा मिल जाता है। अब हम इंक्वायरीज में जाते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे शो सक्सेसफुल इंक्वायरी, तो जो दो स्टूडेंट ने एडमिशन ले लिया है वो आ जाएगा। और ये टिक मार्क निकाल के शो पेंडिंग इंक्वायरीज बताएंगे तो यहाँ बताएगा कि ये स्टूडेंट ने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है, तो उसको फॉलो अप लेना है तो आप ले सकते हो। यहाँ पर उसका फ़ोन नंबर वगैरह भी हमने डाला हुआ होगा तो आपको मिल जाएगा कि भाई कौन से कोर्स के लिए स्टूडेंट ने इंटरेस्ट बताया था और उसके रिमार्क में क्या लिखा हुआ है वो सब आप फॉलो अप ले सकते हो। तो इस तरीके से ये Free Software आपको काम लगेगा दोस्तों। तो ये दो पर्पज है और तीसरा पर्पज आ गया, आप स्टूडेंट फीस देगा। तो क्विक रिसिप्ट में चला गया, यहाँ पर डेट डाल दी आज की, बाय डिफॉल्ट कैश आ गया। स्टूडेंट यदि पेमेंट कोई और मीड से करते हैं तो वो भी आप इसके अंदर बैंक क्रिएट कर सकते हैं, वो भी बता देता हूँ। राकेश अध्वर्यु ने पेमेंट दे रहा है तो ये देखो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ उसका आ गया। भाई पंद्रह सौ रुपया उसने दिया, यहाँ आप लिख दीजिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, कुछ पेंडिंग वेंडिंग लिखना है भाई पेंडिंग थ्री थाउजेंड। तो इस टाइप की डिटेल भी आप यहाँ रिमार्क में लिख सकते हैं जो आप रिसिप्ट के अंदर Print करवा सकते हो। ये टिक मार्क कर दिया, ये Print का बटन दबा दिया, ये देखिए Print वाउचर और ये प्रीव्यू। बस यही है इसका क्लाइमैक्स दोस्तों। ये मोमेंट है क्लाइमैक्स मोमेंट, क्योंकि यहाँ पर आपको पूरा रिसिप्ट मिल जाता है Free Software का। ये देखिए मनन क्लासेस जो हमने डिटेल डाला था मास्टर में कंपनी इन्फो के अंदर जब इंस्टॉल किया था क्रिएट न्यू कंपनी के वक्त, वो यहाँ पर आ गया। आप ये डिटेल को एडिटिंग यहाँ पर करोगे, ये सब डिटेल यहाँ पर आ जाएगी अपने आप। रिसिप्ट आ गया, रिसिप्ट नंबर, स्टूडेंट का नाम आ गया, उसकी डिटेल आ गई, कितना पैसा दे रहा है, किस चीज़ के लिए दे रहा है, उसकी डिटेल आ गई। पंद्रह सौ रुपया Manan classes authorise signatory, half A four page के अंदर सेटिंग है। ये Print का बटन दबाओगे आपका ये रिसिप्ट Print हो जाएगा दोस्तों। आपको इसको pdf बनाना है तो आप इसको pdf भी बना सकते हैं प्रिंटर के अंदर। आपको do pdf करके जो प्रिंटर होगा उसको डिफॉल्ट कर दो, मैनेज में चले जाओ, सेट एज डिफॉल्ट कर दिया do pdf को। ये do pdf printer यदि आपके पास नहीं है तो हमने ऑलरेडी दिया हुआ है यहाँ पर सेटअप फोल्डर में, ये सेटअप फाइल है, ये इंस्टॉल करने से प्रिंटर मिल जाएगा। अब यदि आप ये रिसिप्ट की प्रीव्यू देख के इसको आप यदि Print निकालोगे या डायरेक्ट भी Print निकाल सकते हो, तो ये देखो ये pdf में कन्वर्ट हो जाता है डॉक्यूमेंट। ओके कर दिया तो ये देखिए ये pdf बन गई दोस्तों। आप इसको व्हाट्सएप पे या कोई भी ईमेल से या ऐसा कोई मीन्स से आप स्टूडेंट को ये रिसिप्ट दे सकते हो यदि प्रिंटर नहीं है तो। तो इस तरीके से सॉफ्टवेयर pdf भी बना लेगा आपके लिए रिसिप्ट की। तो कितना इजी है आपने देख लिया दोस्तों। अब कैश के अलावा यदि स्टूडेंट कुछ पेटीएम वगैरह करता है तो यहाँ पेमेंट मोड है। पेमेंट मोड के लिए आप मास्टर में चले जाओ, Account में चले जाओ, न्यू बना दो, बैंक ऑफ बड़ौदा।
बैंक ऑफ बड़ौदा डाल दिया, ग्रुप के अंदर बैंक Account सिलेक्ट कर दिया। यहाँ दूसरे Account भी बना सकते हैं आप, यहाँ इसी सॉफ्टवेयर में accounting भी मैनेज कर सकते हो। अब मैं क्विक रिसिप्ट में चला गया, एंटर कर दिया, बैंक ऑफ बड़ौदा, भाई किसी ने पेटीएम कर दिया, मेरे बैंक ऑफ बड़ौदा में पेमेंट आ रहा है तो बैंक ऑफ बड़ौदा सिलेक्ट कर लिया, रमेश मेहता सिलेक्ट किया, भाई पेटीएम या गूगल पे किया है तो गूगल पे कर दो, जी पे। कितना पेमेंट दे रहा है student, thirty five hundred rupees half payment, ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, जो भी रिमांड में लिखना है लिख दिया, एंटर कर दिया, ये आ गया डिटेल। यहाँ पर ये टिक मार्क करके आप Print का बटन दबाओगे, वही रिसिप्ट के अंदर ये सब डिटेल आ जाएगी दोस्तों। आप देखना, ये रहा, देखो ये आ गया पेटीएम, जी पे जो भी लिखा है, हाफ पेमेंट लिख के आ गया, बाकी स्टूडेंट की डिटेल आ जाती है। तो इस तरीके से आपके पास ये पूरा हिसाब रहता है कि स्टूडेंट का फीस आ गया, उसका पेमेंट ले लिया। अब इसका लेजर देखोगे रिपोर्ट्स के अंदर, ये रहा। कैश में जाओगे तो आज के दिन कितनी स्टूडेंट की फीस आई उसका भी टोटल आ जाता है, बैंक से कितना पेमेंट आया वो भी सिलेक्ट करोगे, उसका लेजर पूरी डिटेल आ जाएगी। इसका Print भी निकल जाता है दोस्तों। ये देखिए Print का बटन दबाते ही इस टाइप से इसका लेजर भी Print हो जाता है जो आप स्टूडेंट को दे सकते हो। आगे चले जाते हैं आउटस्टैंडिंग एनालिसिस में जाके ओके का बटन प्रेस करोगे, जितने स्टूडेंट है उस, उसकी जितनी भी फीस बाकी है उसकी डिटेल आ जाती है। जैसे राकेश अधवर्यु का तीन हजार रुपया बाकी है, डबल क्लिक करोगे यहाँ पर ये देखो पूरी डिटेल आ गई कि भाई फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेने के थे, पंद्रह सौ दिए, तीन हजार रुपये बाकी है। तो इस तरीके से पूरा लेजर हो जाता है, इसकी Print भी निकल जाती है। तो आउटस्टैंडिंग का लिस्ट भी निकल जाता है दोस्तों इसी तरीके से। फिर दूसरा एक फीचर बता देता हूँ, क्विक पेमेंट है। यहाँ पर आप रूटीन एक्सपेंसेस भी मैनेज कर सकते हो। जैसे कि समझो कोई टीचर है, जॉब कर रहा है, समझो ऋतिक रोशन आपके यहाँ जॉब कर रहा है, वो उसको सैलरी देनी है, तो ये सब एक्सपेंसेस हो गया। इसको एक्सपेंसेस के Account में ले जाओ, सेव कर दिया, क्लोज कर दिया। एंट्रीज में चले जाओ, क्विक पेमेंट में चले जाओ, भाई ऋतिक रोशन को कैश में पेमेंट दे दी, उसका नाम सिलेक्ट कर लो, भाई पाँच हजार रुपया हमने सैलरी दे दी। इस तरीके से आप पूरा एक्सपेंस भी मैनेज कर सकते हो दोस्तों। तो पेमेंट हो गया, रिसिप्ट हो गया, bank entry, cash withdrawal, cash deposit, ये सब चीज़ें भी आप छोटा मोटा accounting या पर्सनल accounting या इसी सॉफ्टवेयर के अंदर आप मैनेज कर सकते हो दोस्तों। और उसके related balance sheet, profit and loss, trial balance, day book, log book, सभी रिपोर्ट्स इसके अंदर अवेलेबल है दोस्तों। तो ये है हमारा free tuition classes academy Management software, जो आप यहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हो Billing Software Guru के ऊपर से। कोई क्वेरी है तो आप हमें Indian Office Hours के दौरान हमारे व्हाट्सएप नंबर 9727955514 के ऊपर व्हाट्सएप करके आप हमें इंक्वायरी भेज सकते हो, हम आपको गाइड करेंगे। इसका फुल वर्जन भी हमारे पास अवेलेबल है जिसके अंदर ज़्यादा फीचर्स है, वो चार्जेबल है और वो सभी सॉफ्टवेयर ये स्कूल टैब में आता है। School software, tuition class software, university data management, library software, pre school software, जो आप हमसे पेड वर्जन लेकर के आप हमको पेमेंट करके परचेस कर सकते हो। बाकी ये सॉफ्टवेयर तो पूरा फ्री में है। आशा करता हूँ आपको ये सॉफ्टवेयर पसंद आया होगा। ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की लिंक इसी वीडियो के नीचे ये हमने दी हुई है, वहाँ पर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। और ये जो ब्लॉग है यहाँ पर इसका पूरा यूज़र मैनुअल है जिसके अंदर आपको पूरा स्क्रीन टू स्क्रीन गाइडेंस भी मिल जाएगा दोस्तों। Thank you very much.